आज की video में मैं आपको एक से डेढ़ साल के बच्चे की kurte ki cutting सिखाऊंगी। आप इस video को पूरा देखने के बाद बड़ी ही आसानी से अपने घर पे कुर्ता बना सकते हैं छोटे बच्चे का। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, कुर्ता बनाने के लिए मैंने ये आधे मीटर कपड़ा लिया है। हम कपड़े को इस तरीके से खोलेंगे और ये देखिए इस तरीके से हम जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है एक तरफ को बचा देंगे और इसे हम चार ते में फोल्ड कर देंगे। तो देखिए मैंने कपड़े को इस तरीके से चार ते में फोल्ड कर दिया। ये देखिए दो ते ये रही और ये देखिए दो ते ये रही, और ये जो बचा हुआ कपड़ा है वो मैंने एक साइड को निकाल दिया है। ये हमारा बाजू की cutting के वक्त इस्तेमाल में आ जाएगा। उसी तरीके से कपड़े को आपको इस तरीके से बिछाना है जिस तरीके से मैंने बिछाया है। और आपको यहाँ पे ये देखिए पाँच इंच लेना है। देखिए उसके बाद में आपको यहाँ पे इंची टेप को इस तरीके से रखना है और यहाँ से आपको साढ़े चार इंची लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपने बच्चे की चेस्ट का चौथा हिस्सा लेना है। देखिए मैं करके बताती हूँ। मैं जिसके लिए कुर्ता बना रही हूँ उसकी चेस्ट है चौबीस, चौबीस का अगर हम चौथा हिस्सा निकालेंगे तो हो गया छः। उसी तरीके से आपको लेना है। तो देखिए मैं यहाँ पे छः इंची लूँगी और ये देखिए ये डेढ़ इंची के करीब है। ये हम सिलाई के लिए मार्जिन ले लेंगे। इस निशान को हम सीधा कर देंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे इंची टेप को रखना है और यहाँ से आपको चार इंची पे टिक करना है। ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे आपको कमर के निशान लगाने हैं। देखिए मैं जिसके लिए कुर्ता बना रही हूँ उसकी कमर है बाईस। अगर हम बाईस का चौथा हिस्सा निकालेंगे तो हो गया साढ़े पाँच। उसी तरीके से आपको यहाँ पे अपने बच्चे की कमर का चौथा हिस्सा लेना है। तो देखिए मैं यहाँ पे साढ़े पाँच इंची लूँगी और ये देखिए डेढ़ इंची हम सिलाई के लिए मार्जिन ले लेंगे। उसके बाद में देखिए जो मैंने कमर पे निशान लगाया था इसे मैं सीधा कर देती हूँ और फिर इस निशान पे इंची टेप को रखना है आपको और फिर यहाँ पे आपको चार इंची पे निशान लगाना है। ये देखिए इस तरीके से। और उसके बाद में आपको यहाँ पे हिप के निशान लगाने हैं। देखिए हिप का मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका बताती हूँ रखने का। जितना भी आपने यहाँ पे लिया है, देखिए हमने चेस्ट का चौथा हिस्सा यहाँ पे लिया है छः, तो हम हिप जो रखेंगे चेस्ट के जो हमने निशान लगाए हैं उससे हम आधा या एक इंची फालतू रखेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच लूँगी उसी तरीके से आप जितना भी चेस्ट का निशान लगाते हो, आपको उससे हिप का जो निशान लगाना है वो आधा या एक इंची फालतू लेना है। और इस निशान को हम सीधा मिला देंगे नीचे तक। और इन निशानों को हम आपस में मिला देंगे। और देखिए यहाँ से मैंने ये जो हिप के निशान लगाए, यहाँ से मैंने आधे इंची का मार्जिन लिया है, क्योंकि हम इसे फोल्ड कर देंगे तो हमारा सिर्फ आधा इंची कपड़ा फोल्ड होगा, इसलिए मैंने यहाँ से आधा इंच लिया है, क्योंकि हमारा कपड़ा फोल्ड करने में चला जाएगा। और यहाँ से मैंने डेढ़ डेढ़ इंच का मार्जिन लिया है। उसके बाद में आपको यहाँ पे इंची टेप को रखना है और यहाँ पे आपको एक इंची के करीब लेना है।
देखिए मैं इसकी लंबाई सारी रखूँगी। आपको जितनी भी अपने कुर्ते की तैयार लंबाई चाहिए आपको उसके अंदर दो इंची का मार्जिन ले लेना है।
देखिए मैंने इसके निशान लगा लिए हैं और इस तरीके से इसकी गोलाई कर दी है। उसी तरीके से आपको इसके निशान लगाने हैं और उसके बाद में आपको उसकी cutting कर देनी है। देखिए उसके बाद में ये जो बंद है इसे हम कैंची की मदद से खोल देंगे। देखिए उसके बाद में हम इसे नीचे से भी इकसार कर देंगे। देखिए उसके बाद में हम इसके अंदर से एक पार्ट निकाल के अलग रख देंगे। और ये देखिए एक पार्ट को हम इस तरीके से बिल्कुल इकसार करके बिछा लेंगे। और ये देखिए ये हम पीछे का गला रखेंगे। तो देखिए पीछे के गले की जो मैं लंबाई रखूंगी वो मैं डेढ़ इंच रखूंगी। जो इस गले की चौड़ाई रखूंगी वो मैं दो इंच रखूंगी। और ये देखिए इस तरीके से आपको इसकी गोलाई कर देनी है। लंबाई जो मैंने ली है वो डेढ़ इंच ली है, जो चौड़ाई ली है मैंने वो दो इंच ली है। उसके बाद में आपको इसकी cutting कर देनी है। ये देखिए इसे हम साइड में रख देंगे। हमने पीछे के गले की तो cutting कर ली है, अब हम आगे के गले की cutting करेंगे। इसे भी इसी तरीके से हम बिल्कुल इकसार करके फोल्ड कर देंगे। जो मैं आगे के गले की लंबाई रखूंगी वो मैं देखिए साढ़े तीन इंची रखूंगी और जो चौड़ाई रखूंगी वो मैं दो इंची रखूंगी। और फिर आपको इसके इस तरीके से देखिए गोलाई कर देनी है।
ये देखिए, और उसके बाद में आपको उसकी cutting कर देनी है। देखिए, उसके बाद में हम यहाँ पे इंची टेप को रखेंगे और यहाँ से चार इंची पे टिक करेंगे। और उसके बाद में देखिए आपको इसे इस तरीके से खोल देना है। ये देखिए बिल्कुल बीचा बीच में, ये देखिए चार इंची तक इसे खोल देना है। देखिए मैं सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से। तो देखिए हमने आगे और पीछे के दोनों पार्टों की cutting कर ली है। अब हम बाजू की cutting करेंगे। तो देखिए ये जो बचा हुआ कपड़ा है इसे हम इस तरीके से चार में फोल्ड करेंगे। और देखिए जितना हमने चेस्ट का चौथा हिस्सा लिया था वही चौथा हिस्सा हम बाजू की cutting के वक्त लेंगे मुड्ढे के लिए। तो देखिए मैंने चेस्ट का चौथा हिस्सा लिया था छः। तो देखिए इस तरीके से ये बाजू नहीं निकल पा रही, तो मैं इसके अंदर जोड़ लगाऊंगी। अगर आपका कपड़ा ज़्यादा है तो आप चेस्ट का चौथा हिस्सा लेके बाजू की cutting कर सकते हैं, आप इसके अंदर जोड़ ना लगाएं। और अगर आपके में कपड़ा नहीं बच रहा, कम बच रहा है, तो मैं आपको जोड़ के बारे में बताती हूँ कि आपको किस तरीके से लगाना है। देखिए एक पार्ट को निकाल के अलग रख देंगे। और ये देखिए ये मैंने जोड़ लगाने के लिए चार पट्टी काटी हैं। देखिए इसे आपको इस तरीके से रखना है और इसके ऊपर आपको सिलाई लगा देनी है। फिर आपको इसे इस तरीके से रखना है और इसके ऊपर भी सिलाई लगा देनी है। देखिए उसी तरीके से आपको यहाँ पे भी ये पट्टी लगानी है इस तरीके से, और उसके ऊपर आपको सिलाई लगा देनी है। फिर आपको देखिए इसी तरीके से यहाँ पे भी ये पट्टी रखनी है और इसके ऊपर आपको सिलाई लगा देनी है। मैं आपको सिलाई लगाने के बाद दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इस तरीके से कपड़ा लगा लिया है दोनों तरफ और इसमें भी लगा लिया है। आपको इसे इस तरीके से रख के और इसे आपको चार ते में फोल्ड करना है। देखिए मैंने कपड़े को इस तरीके से चार ते में फोल्ड कर दिया है। देखिए ये खुली साइड है और ये बंद साइड है। आपको लग रहा होगा ये जोड़ कुर्ता सिलने के बाद दिखेगा, पर ये जोड़ बिल्कुल भी नहीं दिखेगा कुर्ता सिलने के बाद। देखिए आपको यहाँ से इस तरीके से आधे इंच के करीब लेना है। ये देखिए आधे इंच के करीब मैंने लिया है यहाँ से, और यहाँ पे आपको दो इंची पे इस तरीके से टिक करना है। और ये देखिए आपको इसकी इस तरीके से गोलाई कर देनी है।
देखिए उसके बाद में जो मुझे मेरी बाजू की लंबाई चाहिए, देखिए मैं सारी रख लूँगी। अगर आपको लंबाई ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। जितनी भी आपको लंबाई चाहिए आपको वो लेनी है और उसके अंदर आपको डेढ़ इंची का मार्जिन प्लस कर देना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे आपको मोहरी के निशान लगाने हैं। तो देखिए मोहरी जो मुझे चाहिए वो मुझे तीन इंची की चाहिए और इसके अंदर मैं एक इंची का मार्जिन लूँगी और इस तरीके से इसे हम मिला देंगे और इसकी हम cutting कर देंगे। तो देखिए हमने बाजू की cutting कर ली है, इसे हम साइड में रख देंगे। और ये देखिए ये जो हमारा कुर्ता है, तो देखिए कुर्ते पे लगाने के लिए यहाँ पे मैंने ये दो पट्टी काटी हैं। देखिए इस पट्टी की जो चौड़ाई है देखिए वो ढाई इंच है और ये जो लंबाई है वो छः इंच है। देखिए ये पट्टी हमने ये जो कट लगाया था ये हमने चार इंची का लगाया था, तो हमें ये जो पट्टी काटनी है ये देखिए इसमें से एक पट्टी हमें इससे दो इंची फालतू काटनी है। ये देखिए ये हमें छः इंची की काटनी है और यहाँ से ढाई इंची रखना है। और ये देखिए ये जो मैंने दूसरी पट्टी काटी है इसकी लंबाई देखिए मैंने पाँच इंची की रखी है, इससे एक इंची फालतू रखी है और यहाँ से दो इंची लिया है। देखिए आपको एक पट्टी जो काटनी है वो इससे दो इंची फालतू काटनी है लंबाई में और चौड़ाई में आपको ढाई इंची रखनी है वो पट्टी, जैसे कि मैंने एक पट्टी काटी है। और जो आपको दूसरी पट्टी काटनी है वो आपको लंबाई में इससे एक इंची फालतू रखनी है और चौड़ाई में आपको दो इंची रखनी है। इस तरीके से आपको दो पट्टी काटनी है इस पे लगाने के लिए। तो देखिए हमारे kurte ki cutting कंप्लीट हो चुकी है और इस video को मैंने दो पार्टों में बनाया है ताकि video लंबी ना हो। इसे सिलने के बारे में मैं आपको अगली video में बताऊंगी कि आपको इसे किस तरीके से सिलना है। तो देखिए हमारे kurte ki cutting कंप्लीट हो चुकी है और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सिलाई के इसी तरीके की video मिलती रहे।